नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से career india education में। आज हम चर्चा करेंगे विश्व के प्रमुख संगठन और उनके मुख्यालय। देखिए दोस्तों, ये जो टॉपिक है इससे संबंधित प्रश्न प्रत्येक परीक्षाओं में पूछा ही जाता है और मैं इसको जिस तरीके से आपको बताऊंगा उसमें साथ-साथ में बहुत सारी जानकारियां भी होंगी, जिससे आपको संगठन तो पता पड़ेगा ही कि इनके मुख्यालय कहाँ हैं, इनकी स्थापना कहाँ हुई, इनकी स्थापना कब हुई, किस समय पर हुई, इससे संबंधित प्रश्न भी आपके सभी क्लियर होते चलेंगे। चलिए दोस्तों, इस महत्वपूर्ण टॉपिक को चालू करते हैं। एक से दो नंबर तो आपके आते ही हैं और यदि आप लोगों ने इस क्लास को पूरा देख लिया तो इसमें जो साथ साथ में मैं जानकारियां आपको बताऊंगा तो हो सकता है तीन से चार नंबर भी आपके इससे क्लियर हो जाएं। चलिए दोस्तों, इसको चालू करते हैं। जो लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं वो लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाएं दोस्तों, क्योंकि इसका जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगा, क्योंकि बिना पीडीएफ के जो क्लास है वो अधूरी ही होती है। पीडीएफ मिल जाएगा तो आप उसको कभी भी डाउनलोड करके और आराम से पढ़ सकते हैं। चलिए, पहला प्रश्न है कि गेट का मुख्यालय कहां पर है? गेट का मुख्यालय कहां पर है? दोस्तों याद रखिएगा, मैं यहां पर चर्चा उनकी करूंगा जिनसे संबंधित प्रश्न पहले आए हैं या आने की अधिकतम संभावनाएं हैं। ठीक है, उतना ही आप लोग करिएगा। कारण उसका यह है कि यदि हम किसी भी टॉपिक को ज्यादा पढ़ लेते हैं तो चूंकि उतना आता नहीं है और हमने यहाँ पे पढ़ के उतना समय भी बर्बाद कर लिया। एक और हमने गलत काम कर लिया। गलत काम यह है कि जब हम ज्यादा पढ़ लेते हैं तो दिमाग में हमारी एक असमंजस्य की स्थिति जो है वो पैदा हो जाती है। कैसे? गेट का मुख्यालय कहाँ है, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ है। अब आपने मुख्य, एशियाई विकास बैंक मुख्यालय कब हुआ उसकी डेट भी याद कर ली, उसके सदस्य भी याद कर लिए, अच्छी बात है। अब गेट के लिए भी आप और जानकारियां ढूंढ रहे हैं, याद कर रहे हैं, तो ये सब आपस में मिक्स हो जाएंगी। वही करिए ना यार जितना आता है। ठीक, तो आप लोग समझ गए होंगे मैं क्या कहना चाह रहा हूं। चलिए, तो गेट का मुख्यालय कहां पर है? तो पहले वाले का जो आंसर है दोस्तों वो है जेनेवा। कहां पर है? जेनेवा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं। एशियाई विकास बैंक ADB का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये प्रश्न जो है बार बार पूछा जाता है। कहां पर है? मनीला में। कौन सा? एशियाई विकास बैंक। क्लियर है? चलिए अब इसके बारे में थोड़ा अपन समझ लेते हैं दोस्तों कि इसमें टोटल सदस्य देश कितने हैं। एशियाई विकास बैंक की यदि हम बात कर लें तो इसमें देशों की टोटल संख्या है अड़सठ। कितनी है? अड़सठ, यानी कि अड़सठ देश इसमें शामिल हैं। पहली बात। दूसरी बात अगर देखा जाए तो इसमें उनचास तो दोस्तों एशिया के देश हैं। उनचास कहाँ के हैं? एशिया के हैं। अब बाकी कहाँ के हैं? तो बाकी जो हैं वो उन्नीस सदस्य बाहरी। उन्नीस सदस्य कहाँ के हैं? बाहरी। ठीक है, स्थापना इसकी हुई थी दोस्तों उन्नीस दिसंबर को। कब हुई थी? उन्नीस दिसंबर को। और सन इसका था उन्नीस सौ छियासठ। कब था? उन्नीस सौ छियासठ। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आता है इसीलिए इस पर मैं चर्चा कर रहा हूं, जैसा मैंने शुरुआत में कहा था। जब इसकी स्थापना की गई थी तो इसमें इकतीस देश थे। कितने थे? इकतीस देश थे, या हम कह सकते हैं इकतीस इसमें सदस्य थे। क्लियर? इकतीस सदस्य थे। वर्तमान में देखा जाए तो कितने हैं? अड़सठ, अड़सठ सदस्य देश हैं।
एक तरीके से देखा जाए तो इसमें उनचास तो एशिया के देश हैं और उन्नीस सदस्य जो हैं वो एक तरीके से बाहरी हैं। ठीक है, इसका जो फुल फॉर्म होता है एशियाई विकास बैंक यानी एशियन डेवलपमेंट बैंक ADB। ठीक है, आगे चलते हैं। एमनेस्टी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये कहां पर है? ये लंदन में स्थित है। कहां पर है? लंदन में स्थित है। ठीक, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ एशियन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संघ एशियन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये कहां पर है? एक तरीके से देखा जाए तो एशियन का जो मुख्यालय है वो कहां पर है? वो है दोस्तों जकार्ता में। कहां है? जकार्ता में। इंपॉर्टेंट है, ये भी बार बार पूछा जाता है। क्लियर है? चलिए, NATO का मुख्यालय कहां पर स्थित है? दोस्तों NATO का मुख्यालय भी बार बार पूछा जाता है। इसका क्या आंसर है दोस्तों? तो NATO का जो मुख्यालय है NATO का, वो दोस्तों कहां पर है? ब्रुसेल्स। अब भैया ब्रुसेल्स कहां पर है? तो ब्रुसेल्स है दोस्तों बेल्जियम में। कहां पर है? बेल्जियम में। इस पे हम जरूर चर्चा करेंगे। बेल्जियम। क्लियर? चलिए, NATO का जो फुल फॉर्म होता है दोस्तों वो है नॉर्थ एटलांटिक ट्रेडी ऑर्गेनाइजेशन। क्या है? North North Atlantic Treaty Organisation. दोस्तों NATO का जो मुख्यालय है ना, ये मैं आपको बता दूं कि इससे संबंधित जो प्रश्न आते हैं ना, उस प्रश्न में NATO का फुल फॉर्म पूछा जाता है और बीच में वो कहीं और कुछ डाल देगा। जहां पर मैं रुका था वो जानबूझकर रुका था, वो था ए। इस ए को विशेष तौर पर ध्यान रखना, ए का मतलब है एटलांटिक। क्लियर है? North Atlantic Treaty Organisation. Clear है? इसकी जो स्थापना की यदि मैं बात कर लूं तो चार अप्रैल, चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। क्लियर है? चार अप्रैल उन्नीस सौ उनचास NATO की। इसको भी देखें तो दोस्तों इसमें भी काफी सारे अंग हैं, जैसे कि परिषद है, प्रतिरक्षा समिति है, उप परिषद है, सैनिक समिति है, काफी सारी हैं, है ना। जब इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ उनचास में, तब इसमें यदि हम सदस्य की बात करें तो दोस्तों बारह सदस्य थे। कितने थे? बारह सदस्य थे। ये सब जानकारियां आती हैं दोस्तों। बारह सदस्य थे। उन्नीस सौ उनचास चार अप्रैल को इसका गठन हुआ है। NATO का फुल फॉर्म आप लोगों से चर्चा कर ली, नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन। इसका जो मुख्यालय है वो ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। ठीक है, इससे अपन ने पांच से छह जानकारियां ली। क्लियर? चलिए अब आते हैं अफ्रीका एकता संगठन OAU का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों आदिस अबाबा। ये प्रश्न आता है लेकिन इसके अंदर की जानकारियां ज्यादा नहीं आती हैं, तो आप लोग आदिस अबाबा को याद रखिएगा। रेड क्रॉस का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, रेड क्रॉस। तो रेड क्रॉस का जो मुख्यालय है वो जेनेवा में स्थित है। कहाँ पर है? जेनेवा में। आप लोगों ने नाम सुन रखा होगा, आठ मई, आठ मई को रे, विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया जाता है। विश्व रेड क्रॉस दिवस, इससे संबंधित प्रश्न भी आता है। विश्व रेड क्रॉस दिवस, इसको तीन बार नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज जो है वो मिला हुआ है। शांति के क्षेत्र में इसको तीन बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है, याद रखिएगा। ठीक है, रेड क्रॉस। चलिए, SAARC का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है दोस्तों? तो ये भी बार बार पूछा जाता है। SAARC का जो मुख्यालय है दोस्तों वो काठमांडू में स्थित है। कहाँ पर है? काठमांडू में स्थित है। इसकी जो स्थापना है वो की गई थी दोस्तों उन्नीस सौ पिचासी में। तारीख इसकी क्या थी? तारीख दोस्तों इसकी थी आठ दिसंबर। आठ दिसंबर याद रखिएगा, आठ दिसंबर उन्नीस सौ पिचासी। क्लियर है? इसका जो मुख्यालय है वो है काठमांडू में। इसके सदस्य सदस्यों की अगर हम चर्चा कर लें तो इसमें दोस्तों भारत है। कौन है? भारत पहला, पाकिस्तान है, पाकिस्तान को याद रखिएगा, बांग्लादेश है, क्योंकि काठमांडू में मुख्यालय है तो नेपाल भी होगा क्योंकि नेपाल की राजधानी है, भूटान है, श्रीलंका है, मालदीव और अफगानिस्तान, मालदीव और अफगानिस्तान। ठीक, अब आप लोग देख के समझ पा रहे होंगे कि SAARC, इसका जो फुल फॉर्म है दोस्तों वो है the South Asian Association for Regional Cooperation, SAARC, दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ। क्लियर है? दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ SAARC. क्लियर। इसका प्रथम सम्मेलन दोस्तों बांग्लादेश के ढाका में हुआ था। ये जो बांग्लादेश है जो अपन ने चर्चा की, इसके ढाका में इसका पहला सम्मेलन हुआ था। ये जो प्रश्न आता है कि SAARC का पहला सम्मेलन कहाँ हुआ था, ढाका। जब ज्यादा डीपली पूछ लेता है तो ढाका इसका आंसर याद रखिएगा। वो कब हुआ था? उन्नीस सौ पिचासी में। अब देखिए, जब स्थापना होती है तो स्थापना के साथ ही उनका एक तरीके से देखा जाए तो सम्मेलन हो या कोई बैठक हो वो हो जाती है, तो उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। ठीक, आगे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये कहाँ स्थित है? नैरोबी में। कहाँ है? नैरोबी में। इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों इंटरपोल के यदि हम मुख्यालय की हम बात करें तो ये कहाँ पर है? ये है पेरिस में। कहाँ है? पेरिस में। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं।
विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये है जेनेवा में। पहली बात। दूसरी बात, ये तो पहली बात हो गई। दूसरी बात, इसकी स्थापना कब की गई थी? तो एक जनवरी, कब? एक जनवरी, इसको तो आप लोग भूलेंगे नहीं, एक जनवरी है भैया। तो एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को। कब? उन्नीस सौ पंचानवे को। याद रखना उन्नीस सौ पंचानवे वो वहां पर 1945 भी देता है और उन्नीस सौ चौवन भी देता है। ये दोनों ही डेटें इसकी नहीं हैं, याद रखिए। क्योंकि संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़ी हुई हैं इसलिए वो कंफ्यूज करने के लिए देते हैं। बहुत सरल सा क्वेश्चन है, हम गलत कराते हैं। जबकि विश्व व्यापार संगठन का जो मुख्यालय है डब्ल्यूटीओ, वो <clears throat> एक तरीके से देखा जाए जेनेवा में स्थित है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई है, पंचानवे में, ठीक है। तो मैं अब इसके लिए मिटाऊंगा यहाँ पर और इसके बारे में और जानकारी अभी आपको देता हूँ, ठीक। याद रखिएगा कि कंफ्यूज भी वो कहां पर करते हैं। चलिए, एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे हो गया। इसके बाद यदि हम इसकी चर्चा करें तो डब्ल्यूटीओ के अभी फिलहाल में जो सदस्य हैं वो कितने हैं? तो एक सौ चौंसठ हैं। क्लियर है। एक सौ चौंसठवां जो सदस्य बना था वो कौन था? अफगानिस्तान। अफगानिस्तान, ठीक है, अफगानिस्तान। क्लियर है। आप लोगों के लिए एक प्रश्न है कि वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? ये आप लोगों के लिए प्रश्न है कि वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, ठीक है, ये प्रश्न है। अमेरिकी राज्यों का संगठन ओएएस कहां पर स्थित है? तो ये वॉशिंगटन डीसी में है। कहां पर है? वॉशिंगटन डीसी में। अरब लीग का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये कहां पर है? काहिरा में। अरब लीग का मुख्यालय जो है वो कहां पर है? काहिरा में है। दूसरी बात, इसके अगर सदस्य संख्या की हम बात कर लें तो दोस्तों 22 सदस्य हैं। कितने हैं? 22 सदस्य। किसमें? अरब लीग में, ठीक है। इसमें 22 सदस्य हैं। इसके अलावा इसकी जो स्थापना है ये भी 1945 में हुई थी। कब हुई थी? 22 मार्च 1945 को। 22 मार्च 1945 को। आगे चलते हैं। परस्पर आर्थिक सहायता परिषद का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों कहां है? मास्को में। कहां है? मास्को में, रूस के मास्को में। वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चार्जेस का मुख्यालय कहां पर स्थित है? दोस्तों इसका जो आंसर है वो है जेनेवा। इसके नीचे वाला जो है यूरोपीय ऊर्जा आयोग कहां पर है? जेनेवा। तो इन दोनों को याद रखिएगा, दोनों का जो आंसर है वो जेनेवा है। वर्ल्ड काउंसिल ऑफ चार्जेस और यूरोपीय ऊर्जा आयोग, ठीक। अफ्रीकी आर्थिक आयोग ईसीए का जो मुख्यालय वो कहां पर है? आदिस अबाबा में। कहां है? आदिस अबाबा में। पश्चिमी एशियाई आर्थिक आयोग ईसीडब्ल्यूए का मुख्यालय कहां पर है? तो बगदाद में। कहां है? बगदाद में। ये सीधे सीधे आते हैं दोस्तों, इनके अंदर की इतनी जानकारी नहीं आती। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी उच्चायोग यूएनएचसीआर का मुख्यालय कहां पर है? तो दोस्तों ये जेनेवा में है। कहां है? जेनेवा में। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी IAEA का मुख्यालय कहाँ पर है? तो दोस्तों ये है ऑस्ट्रिया के वियना में। कहाँ है? ऑस्ट्रिया के वियना में। अंतरराष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, याद रखिएगा। आगे चलते हैं। संयुक्त राष्ट्र औद्योगिक विकास संगठन UNIDO का मुख्यालय कहाँ है? तो वियना। कहाँ है? वियना। संयुक्त राष्ट्र व्यापार एवं विकास सम्मेलन UNCTAD का मुख्यालय कहाँ है? अनटेड भी कहते हैं इसको, तो जेनेवा में। कहाँ पर है? जेनेवा में। अधिकतम आप लोग देख रहे होंगे कि जेनेवा में काफी सारे मुख्यालय हैं। तो यही तो दोस्तों ट्रिक है आप लोगों को याद करने की कि जेनेवा को एक बार उठाओ और वहां पर जितने जितने हैं उन सबको एक बार में याद कर लो। चलिए आगे चलते हैं। विश्व वन्य जीव संरक्षण कोष WWF का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? तो दोस्तों वो जो मुख्यालय है वो है ग्लैंड में। कहाँ है ग्लैंड? ये ग्लैंड कहाँ है? स्विट्जरलैंड में है। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में। इसको आप लोग याद रखिएगा, ठीक, स्विट्जरलैंड में। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी IOC का मुख्यालय कहाँ पर है? दोस्तों ये लुसाने में है। कहाँ पर है? लुसाने में। ये बहुत आता है। अंतरराष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी IOC का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है दोस्तों? तो वो है एक तरीके से देखा जाए तो लुसाने में। चलिए आगे चलते हैं। यूरोपीय कॉमन मार्केट ECM का मुख्यालय कहाँ है? तो जेनेवा में। कहाँ है? जेनेवा में। चौगम का मुख्यालय कहाँ पर है? राष्ट्रमंडलीय राष्ट्रीय अध्यक्षों का सम्मेलन, चौगम इसको बोलते हैं, समझ गए? राष्ट्रमंडल मत समझ लेना, राष्ट्रमंडल के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनका जो सम्मेलन है उसको विशेष चौगम के नाम से जाना जाता है। क्लियर? ये कहां पर होता है? तो ये होता है स्ट्रासबर्ग में। कहां होता है? स्ट्रासबर्ग में। इसमें हमेशा कंफ्यूज बना रहता है कि राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है। अभी आने वाला है वो प्रश्न, कोई दिक्कत नहीं, अभी आगे आएगा। ये अलग है चौगम, ठीक है। तो अभी आप चौगम को ध्यान दे लिया, अभी राष्ट्रमंडल का मुख्यालय भी आएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। पेट्रोलियम उत्पादक देश संगठन OPEC कहाँ पर है? यह है ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में। कहाँ है? वियना में। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों कहाँ पर है? पेरिस में। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD का मुख्यालय कहाँ है? पेरिस में, ठीक है। OPEC का थोड़ा फुल फॉर्म देख लिया जाए दोस्तों। OPEC को कहा जाता है organisation of petroleum exporting countries. क्या क्या है? Organisation of petroleum exporting countries. इसकी स्थापना दोस्तों एक तरीके से देखा जाए तो 1960 में हुई थी। कब हुई थी? 1960 में हुई थी। इसका जो मुख्यालय है वो तो हो गया वियना में। इसके अलावा अन्य बातें की जाएं तो इसकी स्थापना के समय ये बगदाद में हुई थी। कहाँ हुई थी? बगदाद में, ठीक है। तो 1960 में स्थापना कहाँ हुई थी? बगदाद में हुई थी। इस समय मुख्यालय जो है वो कहाँ है? तो वो वियना में है। इसमें बहुत सारे दोस्त जो सदस्य देश हैं वो हैं, जैसे कि यदि हम देखें तो एक तरीके से चौदह देश हैं दोस्तों इसमें। इससे प्रश्न पूछ लिया जाता है, चौदह देश हैं। इन चौदह देशों में ईरान, कुवैत, ये सब वो हैं जहाँ पे पेट्रोल सबसे ज्यादा होता है। पेट्रोल से मेरा मतलब सिर्फ खाली पेट्रोल से नहीं है, मतलब पेट्रोलियम उत्पादकों से मतलब है, है ना। डीजल, पेट्रोल, पेट्रोलियम से संबंधित बहुत। तो यहाँ पे अगर देखा जाए Iran, Kuwait, Saudi Arab, Qatar, Venezuela, Libya, Algeria और भी देश हैं दोस्तों, इनको आप लोग अच्छे से याद रखिएगा। ईरान, कुवैत, सऊदी अरब, कतर, वेनेजुएला, ये सभी एक तरीके से देखा जाए तो पेट्रोलियम उत्पादक कंट्री हैं दोस्तों। इसीलिए इनके पास में बहुत ज़्यादा पैसा भी है, क्योंकि वो एक उनके पास में एक ऐसा, एक ऐसी वस्तु है जिसकी मांग पूरे विश्व में है, है ना, सभी जगह पर है। चलिए आगे चलते हैं। आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD का मुख्यालय अपन ने देख लिया तो पेरिस में है, ठीक। आगे चलते हैं। यूरोपीय मुक्त व्यापार संघ ECTA का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों जेनेवा में। कहां है? जेनेवा में। राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहां पर स्थित है? तो दोस्तों ये लंदन है, याद रखिएगा। जब हमने चौगम की बात की थी तो स्ट्रासबर्ग में था। और ये राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहां पर है? तो दोस्तों ये कहां पर है? ये लंदन में है। राष्ट्रमंडल क्लियर, राष्ट्रमंडल खेल आप लोगों ने सुन रखे होंगे, वही है। चलिए आगे चलते हैं। यूरोपीय आर्थिक समुदाय EEC का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों इसका जो मुख्यालय है वो जेनेवा में है। यूरोपीय आर्थिक समुदाय EEC। यूरोपीय संसद का मुख्यालय कहां पर है? तो लग्जमबर्ग। कहां पर है? लग्जमबर्ग में यूरोपीय संसद। यूरोपीय स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ESRO, ये भारत वाला नहीं है, याद रखना, भारत वाला है ISRO, ये ESRO है, ठीक है। स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन पीछे के बराबर है, यहां पर यूरोपीय लग जाता है और यहां पर इंडिया लग जाता है या इंडियन लग जाता है, ठीक है। तो इसका जो है वो कहां पर है? पेरिस में, यूरोपीय स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन। ई लग गया तो यूरोपियन हो गया और आई लग जाता है तो इंडिया हो जाता है, तो भारत का तो हम जानते ही हैं। चलिए, यूरोपीय, यूरोपियन परमाणु ऊर्जा समुदाय का मुख्यालय कहां पर है? तो ये दोस्तों कहां पर है? ब्रुसेल्स में। कहां पर है? ब्रुसेल्स में। आगे चलते हैं। एशिया और प्रशांत क्षेत्र का आर्थिक और सामाजिक आयोग ESCAP का मुख्यालय कहां पर है? दोस्तों ये कहां पर है? बैंकॉक में। कहां है? बैंकॉक में। unicef का मुख्यालय कहां पर स्थित है? न्यूयॉर्क। unicef पर मेरे लगभग में तीन से चार वीडियो अलग से बन चुके हैं दोस्तों, तीन से चार क्लासें हैं, आप लोग जाइएगा तो प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा।
फिलहाल unicef पे अगर चर्चा करने बैठेंगे तो सीधा सीधा ये आधा घंटा ले जाएगा, इसीलिए unicef पे अपने क्लास को समाप्त करते हैं और आज की अपनी जो क्लास है वो यहाँ पर समाप्त होती है। इसके बाद अपन मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ में अगली क्लास में। दोस्तों टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना, क्योंकि इसका जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर ही प्राप्त होगा। नमस्कार।